वास्तव में देखा जाए तो प्रॉब्लम वहाँ नहीं होता जहाँ हमारी दृष्टि जाती है, बल्कि प्रॉब्लम तो वहाँ होता है जहाँ हम देख ही नहीं पाते या उस बात को हम जान नहीं पाते, और जिसके कारण हमारा यह परेशानी, हमारी यह बाधा निरंतर हमारे जीवन पर चलती ही रहती है। नमस्कार, मैं Dr. Krishna Kant Chaturvedi दिसंबर 2023 के इस खास कार्यक्रम में आप सबका हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। जानने का प्रयास करते हैं, समझने का प्रयास करते हैं कि ये दिसंबर 2023 कैसे चमत्कारिक हो सकता है आपके लिए और कैसे आपके जीवन में जो विशेष उपलब्धियों को इसी महीने में आप प्राप्त कर सकते हैं। क्योंकि 2024 कल किसने देखा है, आज यदि हमारे सामने जो है इसी में यदि हम कर लें, यदि जो परेशान हैं, यदि जो पीड़ित हैं, उनके लिए तो एक एक दिन, एक एक घंटा, एक एक पल कितनी मुश्किलों से व्यतीत हो रहा है, वो जा कर के उस इंसान से आप पूछिए। आज समझते हैं कि क्या स्थिति होने वाली है। मेष राशि के अपने लग्न से प्रारंभ करते हैं। आपके जो स्वयं लग्नाधिपति मंगल देवता हैं वो इस समय आपके अष्टम भाव पर बैठे हुए हैं और साथ ही साथ आपके लगन के स्वामी जब अष्टम भाव पर बैठ जा रहे हैं और ठीक देव गुरु बृहस्पति जो आपके नवम भाव के अधिपति बनते हैं, अर्थात आपके नवमेश बनते हैं, ये सीधा उठ करके चले गए हैं आपके लग्न पर। ये प्रभाव ऐसा हो जाएगा कि भाग्य का सहारा मुझे इस समय पर अपने जीवन पर प्राप्त होगा। यदि किसी कारण से भाग्य अटक रहा है, भाग्य में कोई प्रॉब्लम चल रही है, तो भाई देवगुरु बृहस्पति आपके लग्न में है आपको सहारा देने के लिए। ध्यान रखिएगा, देवगुरु बृहस्पति जिस भाव पर होते हैं वो भाव सबसे ज्यादा प्रभावी होता है। एक तरफ तो अष्टम भाव का मंगल कहीं ना कहीं स्वास्थ्य में रुकावट परेशानी ला सकता है, इसलिए स्वास्थ्य के प्रति आपको सजगता रखने की आवश्यकता भी होगी। दूसरी तरफ देवगुरु बृहस्पति का यहाँ बैठना उसको मैनेज कर लेगा, अर्थात मेंटेन करने की क्षमता आप में बढ़ जाएगी, सिचुएशन जैसा भी हो, सिचुएशन चाहे जितना भी बुरा हो। माना जाता है ज्योतिष के अनुसार जब भाग्य के स्वामी देवगुरु बृहस्पति लग्न में होते हैं तो लग्न की दिव्यता बढ़ जाती है, उसकी सौंदर्यता बढ़ जाती है और इस हिसाब से हमारे जीवन में भी वो कॉन्फिडेंस ला करके वृद्धि करा पाएंगे इसी दिसंबर महीने में। और एक विशेष बात आप ये समझिए कि इसी दिसंबर महीने में देवगुरु बृहस्पति 31 दिसंबर का वो दिन आएगा, इसी अंतिम महीने का अंतिम दिन, जिस दिन यही वक्री अवस्था से मार्गी अवस्था हो जाएंगे। मतलब एक बहुत बड़े परिवर्तन या बहुत बड़े चमत्कार से इसे आप कम मत मानिए, क्योंकि 12वें भाव पर होकर के आपके खर्चों को प्रदर्शित कर रहे हैं, आपके हानि को प्रदर्शित कर रहे हैं और साथ ही साथ बहुत लोगों ने अपने जीवन पर इसी टाइम पर चिकित्सालय संबंधी व्यय को भी देखा होगा। तो कम से कम इस दिसंबर महीने में वो सबकी से मुक्ति मिलने का एक आसार आपको जरूर दिख सकता है। दूसरी ओर अब समझते हैं आपके धन की स्थिति क्या होने वाली है। ध्यान रखेंगे, धनेश आपके बनते हैं शुक्र देवता और यही शुक्र देवता पूरे अभी इस पूरे दिसंबर महीने में 29 नवंबर से प्रारंभ हो गए हैं और पूरे के पूरे 25 दिसंबर तक आपके सप्तम भाव पर रहेंगे। माना जाता है शुक्र जिस भाव पर होते हैं वहां पर प्रेम की परिकाष्ठा को प्रदर्शित करते हैं। जब आपके ये सप्तम भाव पर होंगे, व्यापार इत्यादि के दृष्टिकोण से बहुत अनुकूल होगा। दसम भाव से दसम भाव होने के कारण ये शुक्राचार्य जी महाराज आपके कैरियर के दृष्टिकोण से ये भी बहुत अनुकूल होगा। कारण ये है कि ये अपने मूल त्रिकोण राशि पर आए हुए हैं और आपके भाई सप्तमाधिपति हैं ही हैं। इस हिसाब से देखा जाए तो आर्थिक परिप्रेक्ष्य से ये महीना बहुत अनुकूल जाने वाला है। आपको आपके बिजनेस से धन मिल सकता है। क्यों मिल सकता है? क्योंकि धन भाव पर आपके शुक्र बैठे हैं। दूसरे तरफ यही आपके दाम्पत्य जीवन का होता है, तो दाम्पत्य जीवन में पति पत्नी मिल करके एक नए संरचना का व्यवस्था कर सकते हैं, एक नया कार्य प्रारंभ कर सकते हैं, जिससे या फिर अपने पार्टनर से आपको सहयोग लेकर के इस समय पर ज़्यादा सफलता मिलने की आशंका बढ़ जाती है, संभावना बढ़ जाती है। धनेश जब हमारे धन भाव के स्वामी स्वयं शुक्र होते हैं और सप्तम भाव पर आते हैं, इस समय पर बहुत से ऐसे लोग भी होंगे जो इसी दिसंबर महीने में अपने धन का निवेश करेंगे अपने बिजनेस पर, अपने कार्य क्षेत्र पर। तो ये इस दृष्टिकोण से भाई आज यदि हमने धन लगाया है तो कल हमें उसका परिणाम बहुत अच्छे से मिलेगा, इस बात को आप स्वतः जानते हैं। इस हिसाब से देखा जाए तो शुक्र की स्थिति आपके धनेश की स्थिति का योग बहुत अच्छा है, बहुत अच्छे धन कमाने का यह संजोग बन रहा है। आपके इनकम इसी महीने पे बढ़ सकते हैं या फिर कोई नया धन संबंधी कार्य बन सकते हैं। कहीं पर धन की स्थिति यदि रुकी हुई है, वहां से धन की स्थिति प्राप्त होने की संभावना काफी हद तक प्रबल हो जाती है। दूसरे तौर पर आपके साहस और आपके पराक्रम भाव पर स्वयं चंद्रमा देव विराजमान है। चंद्रमा मनसो जातः चक्षो सूर्यो अजायता कहा गया है। चंद्रमा तो भाई मन का देवता होता है और इस कारण से हमारा मन जब पराक्रम भाव पर चंद्रमा शुरुआत दिनों पर होंगे, अर्थात शुरुआत से ही आप एक प्रकार से पराक्रमी का योग आपके ऊपर बनता है, क्योंकि चंद्रमा यहाँ पर बैठे हैं। हाँ, किसी बात को लेकर के आपके मन में ये चंचलता या परेशानी दे सकते हैं, लेकिन वो भी मात्र 2 या 3 दिनों तक ही होगा, जो शुरुआत महीने के शुरुआत में ही। अब इसके बाद समझिए चतुर्थ भाव। चतुर्थ भाव वो स्थान हो गया जो आपके प्रॉपर्टी को प्रदर्शित करता है, आपकी माता का सुख दिखाता है, जो यहाँ से अपने भाव से चंद्रमा 12वें घर पर है। इसलिए इस समय पर माता से दूरी या अपने आप जहाँ पर रह रहे हैं वहाँ से स्थान परिवर्तन का कोई योग भी यदि आप चाहते हैं तो ये समय आपके लिए अनुकूल होगा। प्रॉपर्टी संबंधी कार्य के लिए शुरुआती का जो दिसंबर का जो महीना होगा, कम से कम 3 दिनों तक, मतलब 3 दिसंबर तक प्रॉपर्टी के दृष्टिकोण से आपके लिए अनुकूल नहीं होगा। अब समझते हैं आपके पंचम भाव को। पंचम भाव वो स्थान हो गया जो मेरे संतान का है। तो संतान भाव के स्वामी कौन? सूर्य है। सूर्य कहाँ गए हैं? अष्टम में गए हैं। या तो संतान आपके रिसर्च क्षेत्र में है तो वहाँ से सफलता मिल सकती है, अथवा संतान को इस समय पर कुछ रुकावट की संभावना बन सकती है, या जो संतान लेना चाहते हैं, प्राप्ति करना चाहते हैं, उनको कुछ रुकावट की संभावना इस समय पर हो सकती है। अपने बच्चों को लेकर के कुछ प्रॉब्लम आएंगी। क्योंकि ये पंचम भाव हमारा स्वयं हमारा प्रेम होता है, प्रेम का भाव पंचम है। ये जब अष्टम भाव में आते हैं तो पति पत्नी के मध्य या फिर प्रेम लव अफेयर में भी यहाँ पर कोई न कोई समस्याएं बनी होती हैं, मानसिक अशांति बनी होती है। हमको क्या चाहिए? सूर्य को आपको देखना है।
सूर्य जहां पर होते हैं वहां पर प्रकाश होता है। इस हिसाब से सूर्य आपके अष्टम भाव पर है। माना जाता है कि अष्टम भाव पर सूर्य की रोशनी नहीं पड़ती, क्योंकि अष्टम भाव जो है वह पाताल लोक का भाव होता है। फिर भी आप ये विचार कीजिए कि सूर्य हमें किससे जोड़ेगा? सूर्य हमें ऑकल्ट साइंस से जोड़ेगा। इस समय पर आप गुप्त ज्ञान विद्याओं से जुड़िए, अपने देव आराधना कीजिए, सूर्य भगवान को नमस्कार कीजिए, उनका जाप कीजिए। निश्चय मानिए ये समय बहुत अनुकूल जाएगा। लेकिन ये जो सूर्य का कुछ नेगेटिव प्रभाव आपको मात्र 16 दिसंबर तक होने वाला है, क्योंकि जैसे ही 16 दिसंबर से आगे का समय आएगा, अर्थात 16 दिसंबर से ही सूर्य नारायण आपके अष्टम भाव को छोड़ करके सीधे अपने नवम भाव पर आपके चले जाएंगे। नवम भाव पर सूर्य का जाना एक प्रकार से बहुत अच्छी स्थिति होगी, क्योंकि त्रिकोण के मालिक त्रिकोण पर होंगे। आपके कोई विशेष जो कार्य आप चाहते हैं, कराना चाहते हैं, तो ये आप कार्य कर सकते हैं 16 दिसंबर से। इस समय पर आपके संतान को उच्च शिक्षा में प्राप्ति की संभावना बढ़ जाती है, आपकी शिक्षा बहुत अच्छी हो जाएगी, आपके नॉलेज बढ़ जाएंगे। इस समय पर यदि आप शेयर मार्केट संबंधी कोई काम में लगे हुए हैं, कहीं से आपको लगता है कि मुझे शॉर्टकट तरीके से धन प्राप्ति का योग बनता है क्या, तो हाँ, ये योग होगा कि पंचम भाव के स्वामी नवम में आते हैं। नवम भाव पर जब पंचमेश जाते हैं तो हमें भाग्य का सहारा मिलता है, पिता से सहयोग मिलता है। सूर्य गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट करता है, तो सरकारी कार्यों में भी यहाँ पर सफलता देखने को मिल सकती है। सूर्य कहीं ना कहीं हमें धार्मिक यात्राओं की ओर प्रदर्शित करेगा। जब ये 16 दिसंबर के बाद आपके नवम भाव पर जाएंगे, तब भाग्योन्नति के दृष्टिकोण से ये सूर्य आपके लिए किसी वरदान से या किसी चमत्कार से कम नहीं होंगे, इस बात को समझिएगा। अब समझते हैं आपके रोग, ऋण और शत्रुओं की क्या स्थिति रहने वाली है, क्योंकि हमारे स्वास्थ्य जनित जो परेशानियां हैं या हमारे जो कर्जे बने हैं, आर्थिक परेशानियां बनी हुई हैं, ये सब हमारे छठे भाव से प्रदर्शित होता है। छठा भाव चूंकि हमारे गुप्त शत्रुओं का होता है, जहां पर ऑलरेडी केतु बैठे हुए हैं। केतु की स्थिति इस भाव पर होती है तो क्या कहा गया केतु के लिए? केतु एक सन्यासी है, एक छोड़ने की भावना है, एक त्यागने की भावना है। तो इस हिसाब से पूरे इस महीने में आप रोग, ऋण और परेशानियों से मुक्ति पाने के लिए एक अच्छा संघर्ष, एक अच्छा प्रयास कर सकते हैं, जो शायद आपके लिए बहुत अनुकूलता से युक्त हो। दूसरी तरफ से ये देखिएगा कि यहाँ से केतु देवता सीधे 12वें भाव को देख रहे हैं और राहु की दृष्टि तो ऑलरेडी आपके छठे भाव पर आ ही रही है। तो जो लोग अपनी नौकरी में परिवर्तन चाहते हैं या नौकरी में कुछ फेरबदल चाहते हैं, उनके लिए ये समय अनुकूल होगा। ये दिसंबर का महीना अनुकूल होगा, क्योंकि आपके धनेश भी सप्तम भाव पे है, मतलब धन का इंक्रीमेंट भी इस समय पर काफ़ी हद तक प्रबलता की ओर अग्रसित हो सकता है। शत्रुओं की क्या स्थिति रहेगी? तो शत्रु भाव के स्वामी आपके बुध हैं, बुध आपके नवम भाव पर गए हैं। आपके भाग्योन्नति में थोड़ी बहुत बाधाओं को पहुंचाने का प्रयास किया जाएगा आपके शत्रुओं के द्वारा, परंतु ये बुध देवता क्या कहा गया है, धनु में 13 दिसंबर को वक्री भी हो जाएंगे। तो 13 दिसंबर तक अब ये समय है जो कहीं ना कहीं कुछ बाधाओं से युक्त होगा। 13 दिसंबर से जैसे ही ये वक्री अवस्था में आते हैं, आपके शत्रु भी आपसे परास्त होंगे। जो कोर्ट केस संबंधी जो कार्य चल रहे हैं वहां से भी कोई ना कोई एक अच्छी स्थिति निकल करके सामने आएगी।
अब समझते हैं आपके व्यापार भाव को कि भाई व्यापार भाव कैसा रहेगा। नौकरी तो हमने समझ लिया, ये समझिएगा कि उस भाव पर उस भाव के स्वामी हैं, अर्थात सप्तम पर सप्तमेश है। इस हिसाब से व्यापारिक दृष्टिकोण से ये महीना किसी वरदान से कम नहीं होगा। ध्यान दीजिएगा, 7 नंबर शुक्र की सबसे मूल त्रिकोण राशि है। इस हिसाब से ये महीना, ये 2023 का महीना, ये दिसंबर का महीना आपके लिए व्यापारिक दृष्टिकोण से बहुत अनुकूल होगा। सप्तम जो राशि जिस पर आए हुए हैं ये एक बैलेंस बनाने वाली राशि है, अर्थात हम भी बैलेंस बना पाएंगे अपने कार्य को आगे बढ़ाने के लिए। दसम भाव से दसम भाव है, शुक्र की मजबूती आपको किसी विशेष घटना की ओर आपको ले जा सकती है। शायद कोई विशेष निर्णय लेना चाहते हैं आप अपने कैरियर को लेकर के, ये समय आपका अनुकूल है, दिसंबर का महीना अनुकूल है, शायद आप वहां से कुछ विशेष निर्णय ले सकते हैं। चलते हैं अष्टम भाव पर। अष्टम भाव पर हमने बात किया कि सूर्य मंगल ऑलरेडी बैठे हैं। कुछ गुप्त विद्याओं, ज्ञान से जुड़ा हुआ आपका कार्य होगा। इस समय पर आपका फोकस होगा कि अपने रिसर्च कार्य को आगे बढ़ाने का। आप जिस फील्ड में भी कार्य करते हैं, सूर्य मंगल की स्थिति बनी है, आप वहां पर रिसर्च करेंगे जिससे वहां से कुछ निकल करके सामने आएगा। क्योंकि सूर्य को क्या कहा गया है, एक क्रिएटर कहा गया है भगवान सूर्य को, और जो आपके अष्टम भाव पर है। तो इस समय पर कुछ नई उपलब्धियों को प्राप्त करने का आप प्रयास कर सकते हैं और जिससे आपको सफलता भी समाहित रहेगी। नवम भाव, जिस भाव के स्वामी देव गुरु बृहस्पति बनते हैं, गुरुदेव बृहस्पति आपके सीधे लग्न पर विराजमान है। लग्न पर होना, त्रिकोण भाव के स्वामी जो आपके गुरु देवता हैं, इनका लग्न पर होना एक प्रकार से भाग्य के दृष्टिकोण से बहुत अनुकूल होगा। हो सकता है इस समय पर हमारे प्रयासों के अनुरूप हमें सफलता मिल जाए। देखिए, एक तो ऐसा होता है कि हम प्रयास करते हैं, हमें सफलता प्राप्त नहीं होती। एक समय ऐसा होता है जब हमने बहुत प्रयास किया और हमें सफलता उससे ज़्यादा या उसके अनुरूप मिल जाए, ये किसी भाग्य या किस्मत से कम नहीं मानना चाहिए। और ठीक यही स्थिति आपको पूरे दिसंबर भर देखने को मिलेगी, जो देवगुरु बृहस्पति आपके 12वें घर पर है। हाँ, हमने पहले ही कहा था कि ये अभी वक्री चल रहे हैं, इसलिए खर्चे और परेशानियां में कुछ भाव को बढ़ा करके रखेंगे। दूसरी ओर अगर हम आपके कैरियर को समझते हैं कि भाई कैरियर की स्थिति क्या रहेगी 2023 में, तो शनि देवता ऑलरेडी आपके इनकम भाव पर बैठे हैं। तो अगर कैरियर और इनकम दोनों को मिला करके देखा जाए तो शनि देवता के पास दो भाव का डिपार्टमेंट है, एक तो आपके कैरियर का और दूसरा आपके इनकम भाव का। शनि देवता जब अच्छे पोजीशन पे है, अच्छे प्रभाव पे है, मतलब मेरा काम क्या रहेगा, क्योंकि दसम भाव मेरा काम है, कर्म है मेरा, तो कार्मिक दृष्टिकोण से ये समय हमारा इनकम प्राप्ति का समय रहेगा, या फिर इनकम प्राप्ति के लिए हम काम करेंगे। और शनि की स्थिति पूरे के पूरे अभी लंबे अवधि तक रहना है, अर्थात पूरे दिसंबर महीने में तो ये कुछ विशेष उपलब्धियां दिला ही देंगे, अन्यथा ये पूरा के पूरे मई 2025 तक रहेंगे आपके इनकम भाव पर, इनकम की श्रेष्ठता को ये बढ़ाएंगे। देखिएगा, एक विचार कीजिएगा कि शनि देवता के पास एक ऐसा प्रभाव है जो अच्छा करते हैं तो भी धीरे धीरे और बुरा करते हैं तो भी धीरे धीरे। इस हिसाब से आपको ऐसा दिख सकता है कि मेरे काम आगे बढ़ नहीं रहे हैं, मेरे काम में निश्चय कई बार रुकावट या परेशानियों की स्थिति बनी हुई है, मेरे इनकम आगे नहीं बढ़ रहे हैं क्योंकि शनिदेव बैठे हुए हैं। परंतु ध्यान रखिएगा, शनि देवता धीरे धीरे हमको फल प्रदान करते हैं। आपका पूरा का पूरा कर्म इस टाइम पर अपने कैरियर और अपने जीवन में लाभ की प्राप्ति के लिए सबसे ज़्यादा फोकस आप कर पाएंगे, इस बात को समझिएगा। अंतिम और 12वां घर, 12वें घर के स्वामी आपके देवगुरु बृहस्पति बनते हैं और बृहस्पति अपने से आगे घर पर हैं, अर्थात इस समय पर शरीर भाव पर हैं। तो शरीर, मेरा जो लग्न है, मेरा जो शरीर है, इस समय पर ज़्यादा काम क्या करेंगे हम अपने खर्चों को, अपने जीवन में जो परेशानियां उसको मेंटेन करने में हमारा इस समय पर प्रयास ज़्यादा रहेगा। और यही नहीं, क्योंकि 12वें घर के स्वामी लग्न पर आए हैं, आपको हेल्थ पर भी ध्यान देने की आवश्यकता रहेगी। और यहाँ पर शनि गुरु जो है वक्री भी चल रहे हैं, तो बस थोड़ा सा ये आपको वो रखना है, प्रभाव रखना है। और देव गुरु बृहस्पति और आपके जो गुरुदेव हैं या आपके जो इष्ट देव हैं, उनका मंत्र जाप आप निरंतर करते रहिए। देव गुरु बृहस्पति भी कोई अच्छा प्रभाव ही आपको इस समय पर दे करके जाएंगे। अब हमने समझा, अब कुछ तारीखों को समझते हैं कि वो कौन सी तारीखें होंगी जिन तारीखों को में आपके जीवन में कोई शुभता आ सकती है, या फिर वो कौन सी तारीखें होंगी जिन तारीखों में आपको थोड़ा सा सतर्क रहने की आवश्यकता रहेगी। हमने सभी राशियों के लिए अलग अलग निकाला था। आपके मेष राशि के अनुसार जो आपके राशि में जो शुभ दिन होंगे वो 17 दिसंबर, 18, 22, 23, 26 और 27 दिसंबर आपके लिए अनुकूल और बेहद शुभ फलदायक होंगे। इसके विपरीत जहां पर आपको सतर्क रहने की आवश्यकता है, 2, 11, 12, 20, 21, 29 और 30 तारीख कुछ सतर्कता से परिपूर्ण रहने की आवश्यकता रहेगी आपको। और यदि इस दिन कोई विशेष काम करना होगा तो अपने गुरु कृपा से आप वो कार्य या गुरु की आराधना, गुरु के आशीर्वाद से वो कार्य कर सकते हैं। अब विशेष बात यह है कि इस 2023 में दिसंबर के महीने को अच्छा बनाने के लिए या इसी 2023 में हम विशेष प्रभाव को जागृति अवस्था में लाने के लिए क्या कर सकते हैं। ध्यान दीजिएगा कि आपके जो लग्नाधिपति हैं यही देव मंगल बनते हैं और मंगल इस टाइम पर पूरे के पूरे आपके अष्टम भाव पर हैं। इसलिए अष्टम भाव पर मंगल की स्थिति को और जागृत बनाने के लिए अर्थात मंगल के प्रभाव से को हमको शुभ बनाने के लिए इस समय पर हनुमान जी महाराज की आराधना करना मत भूलिएगा। वज्र देह दानव दलन, जय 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 कपिसूर, हनुमान चालीसा, सुंदरकांड, बजरंग बाण, जो भी आपसे बन पड़े हनुमान जी के शरण पे इस महीने पूरे के पूरे आप बने रहिए। हनुमान जी महाराज सभी कार्य को पूर्ण करते हैं। कौन सो काज जगत जग माही, कौन सा कार्य ऐसा है जो हनुमान जी के द्वारा पूर्ण नहीं होता। आपके जीवन में भी हनुमान जी महाराज इस दिसंबर महीने में कोई नया कार्य आपके जीवन पर करा जाए। क्षमा कीजिएगा। नमस्कार। उम्मीद है आपको यह कार्यक्रम पसंद आया होगा, मेरा प्रयास पसंद आया होगा। यदि आपको ये पसंद आया तो अपना लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।